चलिए दोस्तों नमस्कार, स्वागत है सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel SUCCESS MANTRA BY DEEPAK RAI पर। और कैसे आप लोग हैं? आशा करता हूं, उम्मीद करता हूं कि आप लोग जहां होंगे स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे दोस्तों, बहुत अच्छे होंगे, ठीक ना। तो देखिए काफ़ी दिनों से दोस्तों आपको जो UPSSSC के बारे में कोई सूचना या एग्जामिनेशन डेट के बारे में सूचना इस प्रकार से उससे रिलेटेड तो इस प्रकार की कोई वीडियो नहीं बनी थी, तो हम लोगों ने सोचा कि आपको ज़रूर अवगत कराया जाए, इससे इन्फॉर्म किया जाए, बताया जाए कि क्या अभी उसके बारे में जानकारी है। तो दोस्तों सबसे पहले तो बताइए आप लोगों की तैयारी कैसे चल रही है, कमेंट करके ज़रूर आप लोग बताइएगा। रीजनिंग में आपके इंप्रूवमेंट हुआ, किसी भी चैप्टर में दिक्कत तो नहीं है? कोई चैप्टर ऐसा हो जिसमें आपको प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही है तो आप लोग पर्टिकुलर कमेंट जरूर किया करिए उस खास चैप्टर के बारे में, तो उस चैप्टर में मैं ज़्यादा फोकस कर दूंगा, उस चैप्टर पे ज़्यादा यूट्यूब पे वीडियो आपको प्रोवाइड कर दूंगा, तो इससे दोस्तों आपकी उस चैप्टर में मदद मिल जाएगी और प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक ना। चलिए तो तैयारी आपकी मस्त चल रही होगी, एकदम कंटिन्यूटी बनाए रखिए दोस्तों, बढ़िया से तैयारी करते रहिए। चलिए एग्जामिनेशन डेट की बात करते हैं। तो दोस्तों अभी एग्जामिनेशन के बारे में कोई भी सूचना नहीं है, आयोग की तरफ से कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कि किस तारीख को किस मंथ में एग्जाम होगा। अभी कुछ दिन पहले आपको यूट्यूब चैनल के कुछ अध्यापकगण ने आपको सूचित किया था कि हाँ किस तारीख को शासन की तरफ से आदेश मिल चुका है, बजट पारित हो चुका है, तो इस प्रकार की है बातें जरूर सही है, लेकिन अभी कमीशन की तरफ से कोई ऐसा नोटिस नहीं आया है कि हम लोग पूरा हंड्रेड परसेंट श्योरली आपको बता पाएं कि किस महीने में किस तारीख को एग्जामिनेशन होगा, ठीक ना। तो मेरा सुझाव दोस्त ये है कि आप बिल्कुल उसके लिए चिंतित मत रहिए, बिल्कुल उधर से ध्यान अपना हटाने का प्रयास करिए, ठीक ना, क्योंकि जब भी आएगा डेट, जब भी कोई सूचना आएगी आपको तुरंत पता चल जाएगा। सोशल मीडिया का जमाना है, तुरंत आप इंफॉर्मेशन आपके पास पहुंचेगी, ऐसा ऐसा नहीं कि विलंब होने वाला है, तुरंत आप जान जाएंगे, अवगत हो जाएंगे उससे। तो इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि वहां पे आपका दिमाग अगर लगा रहेगा तो इधर आप प्रैक्टिस दोस्त अच्छे से नहीं कर पाएंगे। मैं चाहता हूं कि आप अच्छे से अपनी तैयारी को करिए, प्रैक्टिस करिए, ठीक है। जब भी कोई डेट आती है, कोई सूचना आती है तो तुरंत दोस्तों आपको सूचित किया जाएगा, बताया जाएगा। पहली बात। दूसरी बात देखिए, यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को क्लासेस हर चीज़ की प्रोवाइड की गई, यूट्यूब पे काफ़ी फ्री क्लासेस प्रोवाइड की गई है, रीजनिंग की भी फ्री क्लासेस है, हिंदी की भी फ्री क्लासेस है आपकी दोस्तों, और जीके जीएस की भी फ्री क्लासेस वीडियो और एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से प्रोवाइड की गई है। रीजनिंग की तो मैं देखूँ तो आपको जब से मैं पढ़ा रहा हूँ, दस बजे वाली क्लास जब से लगातार मैं ले रहा हूँ, बीच में कुछ दिन नौ बजे रात को भी क्लास आपको दिया था, तो लगभग आपकी कई सौ क्लासेस हो गई होगी रीजनिंग की, ठीक ना। तो अगर आप हर क्लास से जुड़े हैं तो हर क्लास को अटेंड किए होंगे और किए भी हैं, आप लोग जुड़ते हैं दोस्तों, फीडबैक देते हैं, आपका जैसा रिस्पांस आता है उसके आधार पे मैं यहाँ पे बताता हूँ, अपने मन से मनगढ़ंत बातें नहीं हैं। तो आप लोग बताते हैं कि आपको उससे लाभ मिलता है और काफ़ी लाभान्वित उससे हुए हैं, आपकी प्रैक्टिस सेट में निखार आ रहा है, आपको दोस्तों चीज़ें समझ में आ रही है, ठीक ना।
तो देखिए यहाँ पे यूट्यूब पे फ्री क्लासेस के साथ साथ कुछ पेड बैच भी हम लोगों ने चलाया है, उसका रिस्पांस भी ज़बरदस्त है, बढ़िया है दोस्तों, और कई हज़ारों की संख्या में विद्यार्थियों ने दोस्तों पढ़ाई किया है और संतुष्ट भी हैं आप लोग, मुझे पता है आप लोगों को। हाँ, कभी कभार किसी चैप्टर में या किसी बैच में थोड़ा मोड़ा उतार चढ़ाव लगा रहता है, तो उससे आपको बिल्कुल विचलित नहीं होना है। कहीं पर भी हंड्रेड परसेंट चीज़ें श्योरली के साथ नहीं होती हैं। हाँ, लेकिन है कि <clears throat> मान लीजिए कि कभी क्लास किसी दिन नहीं हो पाई तो दो दिन का गैप हो या एक दिन का गैप हो गया, कोई PDF प्रोवाइड करने में समय लग गया, इस प्रकार की समस्याएं हर जगह लगी रहती हैं, सभी के साथ होती हैं। तो टेक्निकल चीज़ें हैं दोस्तों, कभी कभार गड़बड़ हो जाती है, उसको लेकर के चिंतित बिल्कुल आप मत होया करिए, ठीक है। पहली बात, अपनी तैयारी को एकदम कंटिन्यूटी दोस्तों दिए रहिए, बनाए रहिए। अभी एग्जामिनेशन की कोई डेट नहीं है, लेकिन एग्जामिनेशन आपका बहुत जल्द होने वाला है। यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से कभी भी नोटिस आ सकती है, किसी भी टाइम आ सकती है। तो मार्च से पहले पहले हम ये तो नहीं दावा कर सकते कि जनवरी में ही होगा, ये दावा नहीं कर सकते कि फरवरी में होगा या नहीं होगा, लेकिन मार्च तक उम्मीद है दोस्त कि आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट करा लिया जाएगा, ठीक ना। तो कंडक्ट हो जाएगा, आपके पास समय है, तो बिल्कुल अपनी प्रिपरेशन को दोस्तों धार दीजिए, अच्छे से धार दीजिए, ठीक है। तो चलिए, ये तो हो गई बातें। अब कुछ पढ़ाई लिखाई की भी बातें होती है दोस्तों। देखिए यहाँ पे हम मार्केट में दोस्तों जाते हैं तो क्या होता है, एक भाई प्रैक्टिस सेट हम लेते हैं, एक कोई बुक लेते हैं तो उससे हमको हेल्प मिलता है। कोई भी बुक हो गया, कोई भी प्रैक्टिस सेट के आपके नीचे दो ढाई सौ तीन सौ के नीचे अच्छी खासी जो पब्लिकेशन की होती है नहीं आती है। दोस्तों देखो यहाँ पे आपके लिए एक बेहतरीन प्लान मैंने सोचा है और उस बेहतरीन प्लान को अगर आप एनालाइज करते हैं, उसके बारे में दोस्तों सोचते हैं, आप सोचिएगा जैसा आपको उचित लगे, फिर उसके बाद डिसीजन लीजिएगा। कोई हम लोगों की तरफ से डिमांड या कोई हम लोगों की तरफ से आप अंडर प्रेशर में आइएगा मत, या बिल्कुल दोस्तों ऐसा मत सोचिएगा कि नहीं कोई आपका दिल कहे, आप दोस्तों डिसाइड इसको करिएगा। अगर आपको लगे कि हाँ उचित है हमारे लिए, ये हमारे लिए सफल हो सकता है, ये मार्ग हमारे लिए मतलब कि उपयोगी हो सकता है, तब उसको फॉलो करिएगा, उसको दोस्तों अटेंड करिएगा, ठीक ना। अदरवाइज जब तक आपका दिल नहीं कहे तब तक दोस्तों मत करिएगा। लेकिन मुझे उम्मीद है कि ये जो मैंने प्लान सोचा है आप लोगों के लिए दोस्तों बेनिफिशियल साबित होगा। कैसे साबित होगा, अब कहने से तो होगा नहीं भाई, दिखाना हमको पड़ेगा। कैसे होगा थोड़ा कुछ बताइए उसके बारे में, कौन सा प्लान है। तो आइए बताते हैं दोस्तों। देखिए प्लान आपका ए है, प्लान आपका अर्जुन प्रैक्टिस बैच है। अर्जुन प्रैक्टिस बैच, इस प्रैक्टिस बैच में होगा क्या, इस प्रैक्टिस बैच में आपको दोस्तों रीजनिंग के जितने भी चैप्टर हैं, चाहे बेसिक 35 चैप्टर है, मान लो 40 35 35 चैप्टर टोटल है, तो दोस्तों टोटल प्रैक्टिस पे चैप्टर पे आपको इंडिविजुअल रूप से प्रैक्टिस कराई जाएगी अर्जुन प्रैक्टिस बैच में। इसमें होगा क्या, alphabet, coding decoding, seating arrangement, ranking हो गया, डाइस हो गया, घड़ी हो घड़ी हो गया, कैलेंडर हो गया, पासा हो गया, सीटिंग अरेंजमेंट हो गया, ठीक ना, अर्थमेटिकल वाला सेक्शन हो गया, फिर आपका logical section statement and argument हो गया, कंक्लूजन हो गया, पूर्वधारणा हो गया, कोर्स ऑफ एक्शन हो गया, सिलोलिज्म वाला चैप्टर हो गया, डीआई वाला पार्ट आपका हो गया, फिर उसके बाद दोस्तों आपका इनइक्वलिटी वाला पार्ट हो गया, और भी जितने आपके नॉन वर्बल में फिगर काउंटिंग हो गया, मिरर इमेज हो गया, वाटर इमेज आपका हो गया, एम्बेडेड हो गया, फिगर, सारी चीजें, ठीक ना। कंप्लीट रीजनिंग का यहाँ पे प्रैक्टिस करवाया जाएगा इंडिविजुअल रूप से चैप्टर का। अब कैसे करवाया जाएगा थोड़ा सा उसको भी बताइए सर। बिल्कुल बताना जरूरी है, क्योंकि दोस्तों आपको पता चलेगा कि हाँ इससे हमको फायदा होगा कि नहीं होगा, या हमारा टाइम वेस्ट होगा। भाई चार सौ रुपया पाँच सौ रुपया महत्वपूर्ण तो है नहीं, लेकिन उससे महत्वपूर्ण आपका समय है। तो ये अगर आपको आभास हो कि हमारा समय नहीं इसमें नष्ट होगा, ठीक ना, चार सौ रुपया तो बहुत आ जाएगा, उससे मतलब नहीं है। अगर ये आभास होगा तभी तो दोस्त इंटरेस्टेड होंगे आप इसमें। देखिए मैं आपको बताना चाहूंगा इसमें किया क्या जाएगा। इसमें दोस्त करने का तरीका ये है कि यहाँ पर जो चीज है, देखिए यहाँ पे रीजनिंग का जो सिलेबस है ये verbal non verbal two part में डिवाइड है, ये सारी चीज आपको पता है। Alphabet, coding decoding, blood relation, किस चैप्टर में आपको ज्यादा दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है। देखिए आपका आसान जो चैप्टर है और आसान आपके लिए बनेगा, जो कठिन चैप्टर है वो तो आसान बनेगा ही बनेगा, ठीक ना। स्टार्टिंग हम लोग अल्फाबेट टेस्ट से करेंगे। अल्फाबेट टेस्ट का मतलब कैसे इसको कराया जाएगा, प्रैक्टिस कैसे कराया जाएगा। तो मान लीजिए जैसे कल से स्टार्ट हो रहा है, बीस दिसंबर से क्लास आपकी स्टार्ट हो रही है, तो बीस दिसंबर के पहले यानी उन्नीस दिसंबर को आपको जो भी चैप्टर स्टार्टिंग खैर ऐसे होगा, तो अल्फाबेट चैप्टर की PDF, उसमें क्वेश्चन होगा, विदाउट आंसर क्वेश्चन होगा, फिर उसके बाद भाई क्वेश्चन होगा, चार विकल्प होगा, आंसर उसमें नहीं होगा, आपको प्रोवाइड किया जाएगा। क्वेश्चनों की संख्या, क्वेश्चनों की संख्या मैक्सिमम होगी, मैक्सिमम का मतलब कि मिनिमम तीस होगी, कम से कम तीस होगी, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर भी हो सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। मिनिमम तीस होगा, तीस से ऊपर होगा जहां तक पहुंच सके। अल्फाबेट कम से कम दोस्तों एक चैप्टर पे दो तीन दिन हम लोग डिस्कस करेंगे। डिस्कस क्या करेंगे, उस पर प्रैक्टिस आपको कराया जाएगा। तो PDF आपको प्रोवाइड की जाएगी, तो आप PDF अपने रूम पर खोलेंगे, क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। जितना भी क्वेश्चन रहेगा एक डेढ़ घंटा, इतना मेहनत तो करना पड़ेगा यार, एक बटा दो की निगेटिव मार्किंग है वीडियो एग्जामिनेशन में, और इसमें अगर मेहनत आप नहीं करेंगे तो एक्यूरेसी स्पीड दोनों चीज नहीं आने वाली है, और दोनों चीज नहीं आएगी तो इस एग्जामिनेशन में दोस्तों क्लियर करना या स्कोर बढ़ाना बहुत आसान नहीं होने वाला है। इसलिए आपको दोनों चीजों पर बहुत अच्छे से ध्यान देना है, ठीक ना। तो हम लोग एक्यूरेसी स्पीड के लिए ही ये सब कर रहे हैं, बस, और कोई पर्पज नहीं है दोस्तों। एक्यूरेसी आ जाए आपके अंदर और अच्छे से स्पीड आ जाए, तो आपको PDF जो प्रोवाइड रहेगी आप उसको दोस्त लगाओगे, सॉल्व करोगे, अपना दिमाग पूरा लगाओगे, क्योंकि कॉन्सेप्ट तो क्लियर हो चुका है आप आपका, कहीं से आप पढ़े हैं, किसी भी यूट्यूब चैनल से, किसी भी अध्यापकगण से पढ़े हैं, किसी भी दोस्तों बुक से पढ़े हैं, पहले से क्लियर आपका है ऑफलाइन ऑनलाइन में। बस आपको क्या करना है, आपको कॉन्सेप्ट सारा पता है, आप उसको लगाइए, आप एक कॉपी लीजिए, उस पर लगाइए पूरा और उस पर आंसर पूरा लिख डालिए। पचास क्वेश्चन है तो पचासों क्वेश्चन लगा करके आंसर लिख डालिए, ठीक ना। आप अब दूसरे दिन उसकी क्लास होगी, दूसरे दिन क्लास होगी तो उसमें दोस्तों मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करूंगा। एक्सप्लेन का मतलब हर क्वेश्चन का सोल्यूशन, हर क्वेश्चन का आंसर उस दिन आपको मिलेगा। आप देखिए आपको किस चैप्टर में आप बेहतर हो, आप किस चैप्टर में आपको प्रॉब्लम है, किस में नहीं हो रहा, हो पा रहा है आपका क्वेश्चन, ठीक ना, किस में ज्यादा क्वेश्चन हो रहा है, किस में कम क्वेश्चन हो रहा है, इसमें आपको समझ में आएगी चीज। और क्वेश्चन का लेवल जो होगा वो जीरो लेवल से लेकर के स्टैंडर्ड लेवल तक होगा, ठीक ना। अगर उस लेवल का क्वेश्चन आप सॉल्व कर ले रहे हैं तो दोस्तों वीडियो और एग्जामिनेशन में आपको प्रॉब्लम नहीं रहने वाली है, ठीक ना। बिल्कुल एकदम आश्वस्त रहिए, विश्वास रखिए। इसी प्रकार से कोडिंग डिकोडिंग का होगा। कोडिंग डिकोडिंग लंबा चैप्टर है तो कम से कम तीन दिन की क्लासेस में होगी। आपको हर टाइप का क्वेश्चन इसमें प्रोवाइड किया जाएगा, आप सॉल्व करोगे, फिर उसके बाद अगले दिन उसका लाइव, ये सारी क्लासेस लाइव चलेंगी, कोई भी क्लास रिकॉर्डेड नहीं होगी। ब्लड रिलेशन हो गया, डायरेक्शन हो गया, आर्डर रैंकिंग हो गया, सीटिंग अरेंजमेंट हो गया, अर्थमेटिकल हो गया, कैलेंडर, इस प्रकार से ये बेसिक वाला पार्ट हो गया। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे क्लासिफिकेशन, फाइंडिंग, क्योंकि ये सारे चैप्टर दोस्त प्रैक्टिस पे डिपेंड है। फाइंडिंग मिसिंग नंबर हो गया, क्लासिफिकेशन हो गया, एनालॉगी हो गया, सिलोलिज्म, सब कुछ ये प्रैक्टिस पे दोस्तों डिपेंड है। जितना ज्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा आपके अंदर एक्यूरेसी आएगी, स्पीड, दोनों चीजें दोस्त आने वाली है, ठीक ना। तो मुझे उम्मीद है कि आप बात को समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाहता हूं। और दोस्तों इससे आपको फायदा है कि नहीं, आप अपने दिल से पूछिए। अगर इंडिविजुअल रूप से हर चैप्टर पे आप प्रैक्टिस कर लेते हैं, और एक क्लास लगभग आपकी चलेगी एक से डेढ़ महीने, डेढ़ महीने से ऊपर नहीं जाएगी। प्रयास मैं करूंगा, भले ही डेढ़ घंटा मुझे क्लास लेना पड़ जाए तो क्या एक महीने में इसको खत्म कर दिया जाए, क्योंकि एग्जामिनेशन आपकी डेट आने से पहले पहले इसको खत्म कर दिया जाए कि आप पूरा स्वतंत्र हो जाएं। स्वतंत्र हो जाएं तो फिर अपने ऑफलाइन जो बुक है, प्रैक्टिस सेट है, उसमें करिए, फटाफट देखिए कैसे नहीं आंसर निकलता है, सब कुछ निकलेगा। तो मुझे उम्मीद है कि आपको इस प्लान से, इस क्लास से काफी मदद मिलने वाली है। इसीलिए दोस्त मैं आपको बल दे रहा हूं, इसीलिए बार बार आपसे कह रहा हूं, ठीक ना। ये सारी चीज हो गई जानकारी। पहले से जो बच्चे जुड़े हैं उन्हें चिंता करने की जरूरत नहीं है, उनको क्लास दी जाएगी, बिल्कुल है। ये उन्हीं बच्चों के लिए है जो दोस्तों इसमें इंटरेस्टेड है इस प्रैक्टिस क्लास में। तो आप लोग दोस्तों इस बैच में जरूर जुड़िए, आप लोग इसका लाभ उठाइए अर्जुन प्रैक्टिस बैच का, ठीक ना। और जीके जीएस की रही बात, हिंदी की बात रही, तो दोस्तों इसकी क्लास आपको प्रोवाइड की जाएगी। यूट्यूब पे जैसे क्लासेस चलाई जाती है, पूरा फ्री प्रैक्टिस आज मैंने स्टार्ट कर दिया है। आज कितनी तारीख है? आज तारीख आपकी है बारह नवंबर है, और बारह नवंबर को पॉलिटी की एकदम टॉपिक वाइज क्लास मैंने स्टार्ट किया है। आठ एक्ट मैंने पढ़ाया है, सत्रह सौ तिहत्तर, चौरासी, अठारह सौ तेरह हो गया, अठारह सौ तैंतीस हो गया, अठारह सौ इकसठ हो गया, अठारह सौ बानवे हो गया, उन्नीस सौ नौ हो गया, उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ पैंतीस, जितने इंपॉर्टेंट आपके एक्ट थे सबको मैंने बताया, फिर उसकी प्रैक्टिस भी करवाया, ठीक ना, ताकि आपकी दोस्तों क्वेश्चन रटा जाए, धीरे धीरे दोस्तों क्वेश्चन हर रट जाए, आपकी जुबान पे चला जाए, ठीक ना।
तो आप लोग दोस्तों इस बैच को जरूर सभी लोग ज्वाइन कर लीजिए। और सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, देखिए स्टार्ट आपकी क्लास 20 दिसंबर से होने वाली है और अगर इस बैच को आप छूट प्राप्त करना चाहते हैं तो 16 दिसंबर से पहले पहले ज्वाइन कर लीजिएगा। कब? 16 दिसंबर से पहले पहले ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि अगर उसके बाद आप ज्वाइन करते हैं तो आपको पूरा पेमेंट करना पड़ेगा। फ्री फिर जो आपका छूट मिला है वो दोस्तों आपका खत्म हो जाएगा 16 दिसंबर रात्रि 12 बजे को, ठीक ना, खत्म हो जाएगा। इसलिए आप 16 दिसंबर तक इसको परचेज करिए। 400 में कंप्लीट इसमें अर्जुन प्रैक्टिस बैच को दोस्तों एप्लीकेशन पे आप जाएंगे, Download करेंगे application success mantra by Deepak Rai का, तो वहां पे अर्जुन नाम से आपको बैच दिखाई देगा, उस पर क्लिक करके जो भी प्रोसेस होता है उसको दोस्तों कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये चीज़ दोस्त अच्छी लगी होगी और ये प्लान आपको अच्छा लगा होगा। ये प्लान अच्छा लगा हो तो कमेंट करके सभी लोग जरूर बताइएगा दोस्तों। ये मैं इसलिए कर रहा हूँ, आपके मन में ये प्रश्न आ सकता है कुछ लोगों की कि पैसे के लिए सिर्फ है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। आपको अगर ऐसा आता है तो आप सोचते रहिए, जिनको आता है कोई दिक्कत मुझे नहीं है। ये सिर्फ दोस्त आपकी एक्यूरेसी और आपकी स्पीड के लिए है, क्योंकि टच में रहोगे ना यार, टच में कोचिंग के, संस्था की, किसी भी टीच की, तो पढ़ाई में कंटिन्यूटी बनी रहती है। उस तरह से अकेले में ना थोड़ा सा कंटिन्यूटी नहीं हो पाती है, सही से रेगुलरिटी नहीं बन पाती है। इसीलिए मैं कहता हूँ टच में बने रहिए। तो चार सौ रुपये में अगर आप टच में कंप्लीट हैं हर चीज़ों के, तो क्या दिक्कत है इसमें यार पढ़ने में, ठीक है। आराम से आप पढ़िए, अपनी तैयारी को दोस्तों बेहतरीन करिए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दिया करिए और मेहनत करिए बढ़िया से, जरूर आपके अंदर इंप्रूवमेंट होगा सभी लोगों के दोस्तों। और इस बैच को परचेज करिए, ठीक ना। तो चलिए बढ़िया से तैयारी करते रहिए दोस्तों, बीच बीच में जो अपडेट आएगी आपको प्रोवाइड की जाएगा, बिल्कुल निश्चिंत रहिए। अभी कोई एग्जामिनेशन की डेट नहीं आई है, आपके पास समय है, समय रहते पूरा प्रिपेयर्ड हो जाइए, तैयार हो जाइए, फिर उसके बाद प्रैक्टिस धुआंधार आप करिएगा ऑफलाइन, कोई दिक्कत आपको दोस्तों फिर एग्जामिनेशन में बैठते वक्त नहीं होगी, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ हम बात को अपने समाप्त कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा <laughs> लंबी दोस्तों वीडियो नहीं होगी। तो आप लोग दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा और शेयर भी करिएगा अच्छे से दोस्तों, ठीक ना। और अपना फीडबैक जरूर बताइएगा और ये प्लान के बारे में जरूर बताइएगा, ये प्लान आपको कैसी लगी है, ये प्लान आपके लिए बेहतरीन हो सकती है, बहुत बेहतरीन हो सकती है, ठीक ना। बस इस पे गहराई से सोचिएगा, हर चैप्टर अगर आपको मिल जाएगा प्रैक्टिस के तौर पे इंडिविजुअल रूप से तो बहुत फायदा आपको होगा। तो चलिए दोस्तों, मस्त रहिए, खुश रहिए, अपना ख्याल रखिएगा, सबके बारे में पॉजिटिव सोचिए, सकारात्मक सोचिए, क्योंकि हमारी सोच ही हमें दोस्तों बहुत अच्छे स्थान पर पहुंचाती है और हमारी सोच ही दोस्त हमें बहुत अच्छे स्थान से निचले स्थान पे ले आती भी है। तो इसलिए सतर्क रहना है अपने दृष्टिकोण के प्रति, अपनी सोच के प्रति कि कैसा हम दूसरे के बारे में सोचते हैं, कैसी फीलिंग रखते हैं, क्योंकि मेंटली वर्क करना है तो दोस्तों इंटरनल कंडीशन बहुत सुंदर होनी चाहिए, ठीक ना। तो चलिए मिलते हैं अगले दोस्तों किसी वीडियो में मिलेंगे, अगली क्लास में मुलाकात तो आपसे होगी, ठीक है। तब तक के लिए सबको धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।